Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम shirt collar umbrella cut kurti की कटिंग और stitching करेंगे। तो इसके लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की विड्थ है फोर्टी फोर इंच की। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है और टॉप पार्ट की लेंथ हमने ली है फिफ्टीन इंच। अब यहाँ पर हम शोल्डर लेंगे तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। यहीं से हम आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच। अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ टेन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हम वन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। अभी हम आर्मोल ड्रॉ करेंगे तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से आर्मोल का शेप देना है। ये बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है। अभी हम नेक की मार्किंग करेंगे तो यहाँ पर हमें Shirt Collar बनाना है तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच। स्मॉल साइज़ के लिए ढाई इंच लेना है और नेक डीप लेंगे फ्रंट के लिए थ्री इंच और बैक के लिए हम लेंगे हाफ इंच। और यहाँ से हम कर्व शेप ड्रॉ करेंगे, एकदम राउंड शेप ड्रॉ नहीं करना है। और बैक के लिए भी कर्व शेप ड्रॉ करेंगे। अभी हम कटिंग करेंगे, सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल से कट करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग कर ली है। अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी इसको हम सेंटर से कट करेंगे। तो प्लैकेट बनाने के लिए हमें इसे सेंटर से कट करना है। तो ये हमारा फ्रंट का पार्ट इस तरह से आएगा। अभी हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को डबल में रखा है। अभी इसको एक कॉर्नर से उठाकर हमें ट्रायंगल में फोल्ड करना है। तो हमने इसको फोल्ड कर लिया है। यहाँ पर ये ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। अभी टॉप पार्ट को हम यहाँ पर रखेंगे और यहाँ पर हम कमर का निशान लगा लेंगे।
अभी हम बॉटम पार्ट की लेंथ लेंगे तो बॉटम पार्ट की लेंथ मैं ले रही हूँ थर्टी फोर इंच। तो इंची टेप को सरकाते हुए हमें पूरे में थर्टी फोर इंच पे निशान लगा लेना है और इन सारे पॉइंट्स को हमें राउंड शेप में जोड़ देना है। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसे कट करेंगे और नीचे की तरफ हम लाइन के ऊपर ही कट कर देंगे। तो इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। अभी यहाँ पर हमारे दो पार्ट्स कम आए हैं तो अभी यहाँ पर हमें जॉइंट लगाना है। तो नीचे से जो कपड़ा बचा है इसी का हम जॉइंट लेंगे। तो यहाँ पर हम इसे हाफ इंच ऊपर चढ़ाते हुए रखेंगे क्योंकि हाफ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। उसके बाद हम इसी शेप में इसको ड्रॉ कर लेंगे और अभी इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है और जॉइंट के लिए हमने दो पार्ट्स निकाल लिए हैं। अभी हम इनको स्टिच करेंगे। तो स्टिच करने के लिए दोनों पार्ट्स की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और यहाँ पर हमें सबसे पहले पिंस लगा लेने हैं तो स्टिच करने में आसानी होगी। इसी तरह से दूसरे पार्ट में भी हम पिन लगा लेंगे और उसके बाद हमें दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लेना है। तो अभी हम बॉटम पार्ट को ओपन करेंगे। तो इस तरह से ये हमारा बॉटम का पार्ट आएगा। ये दो पीस है फ्रंट और बैक के लिए। अभी हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। यहाँ पर ये ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने टेन इंच की ली है और स्लीव्स की लेंथ हमने सेवनटीन इंच की ली है। अभी यहाँ ओपन साइड में हम थ्री इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से हम स्लीव्स का शेप ड्रॉ करेंगे। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे।
और स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अब यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद हम स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। यहाँ पर दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही हमें हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग करनी है। तो ये हमारे दो साइड के दो स्लीव्स हैं। अभी हम Stitching करेंगे। सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट में प्लैकेट बनाएंगे। तो इसके लिए ये हमने स्ट्रिप ली है और इसकी जो विड्थ है वो थ्री इंच की है। इसे हम लेफ़्ट साइड में रखेंगे उल्टा और किनारे से सिलाई लगाएंगे। और राइट साइड के लिए भी हमने स्ट्रिप ली है और इस स्ट्रिप की विड्थ है टू इंच। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी ये जो थ्री इंच वाली स्ट्रिप है इसे हम सीधी साइड में टर्न करेंगे। उसके बाद इसको सबसे पहले हम हाफ इंच का फोल्ड करेंगे। उसके बाद जो हमने सिलाई लगाई है उसी के ऊपर इसे रखेंगे। ये स्ट्रिप हमें वन इंच बाहर की तरफ रखनी है और यहाँ पर स्टिच करना है। और जो दूसरी वाली स्ट्रिप है इसे हम सीधी साइड में टर्न करेंगे और अंदर की तरफ पूरा ही डबल फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से हमने दोनों साइड में स्ट्रिप को फोल्ड कर लिया है। तो अभी ये जो वन इंच एक्स्ट्रा स्ट्रिप है इसके ऊपर हमारा दूसरा वाला पार्ट ओवरलैप होगा। तो ये बटन प्लैकेट बन गया है। अभी बैक का पार्ट हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और शोल्डर्स अटैच करेंगे। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए रखेंगे और यहाँ पर हम नेक का मेजरमेंट लेंगे कॉलर के लिए। तो ये यहाँ पर साढ़े आठ इंच का आया है, तो साढ़े आठ इंच का हम कॉलर कट करेंगे। तो कॉलर के लिए ये हमने कैनवास पेपर की स्ट्रिप ली है और इसकी जो विड्थ है वो 3.5 इंच की है और इसकी लेंथ 19 इंच की है। अभी इसको हम सेंटर से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम पिन लगा लेंगे। अभी जो हमने नेक का मेजरमेंट लिया था वो साढ़े आठ इंच का आया था, तो यहाँ पर हम साढ़े आठ इंच पर ही निशान लगाएंगे।
उसके बाद इस यहाँ से बाहर की तरफ हमें एक इंच तक का एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है और इसे अभी हम तिरछा ऊपर की तरफ जोड़ेंगे। अभी यहाँ पर हम पाव इंच तक मार्क करेंगे और हल्का सा इसे राउंड शेप दे देंगे। अभी यहाँ पर भी हम पाव इंच पे मार्क करेंगे और इस तरह से इसको जोड़ेंगे। अभी हम इसकी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से कॉलर की कटिंग हो गई है। अभी हमने एक फैब्रिक की स्ट्रिप ली है, तो इसको हमने उल्टा रखा है। अभी इसके ऊपर हम इसे रखेंगे और प्रेस से चिपका लेंगे। तो हमने इसको प्रेस से चिपका लिया है। अभी इसके बाहर से हाफ इंच का मार्जिन रखेंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। अभी ये जो नीचे की तरफ जो साइड है हमारी, तो इसे हमें यहाँ पर इस तरह से फैब्रिक को फोल्ड करना है। तो यहाँ पर आप ग्लू से चिपका सकते हैं या फिर प्रेस भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर एक रफ स्टिच भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम रफ स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी हमने एक और स्ट्रिप ली है फैब्रिक की, तो इसे हमें सीधा रखना है और इसके ऊपर हमें इसको रखना है। तो यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ भी हमें हाफ इंच तक का मार्जिन छोड़ना है, उसके बाद ही इसको रखना है। दोनों पार्ट्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और अभी हम इसको यहाँ से स्टिच करेंगे। तो पिन लगा लेंगे, उसके बाद स्टिच करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम कैनवस को हल्का सा दबाते हुए स्टिच करेंगे क्योंकि कभी-कभी कैनवस हमारा चिपकता नहीं है, इसीलिए हम हल्का सा इसे स्टिच करेंगे। तो इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पर जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम कट करेंगे और नीचे की तरफ देखिए यहाँ पर हमें इसी शेप में इसको कट नहीं करना है, यहाँ पर हमें हाफ इंच सिलाई मार्जिन छोड़ना है, उसके बाद ही इसको कट करना है। तो देखिए इस तरह से नीचे की तरफ सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए कट करना है और बाकी तीनों साइड में हम इसी शेप में कट करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर हम छोटे-छोटे कट्स लगा लेंगे और अभी इसको हम सीधी साइड में टर्न करेंगे।
तो देखिए इस तरह से हमने इसको सीधी साइड में टर्न कर लिया है। अभी हमें, अभी हम इसको स्टिच करेंगे। तो टॉप पार्ट को हमें सीधा ही रखना है और ये जो हमने कॉलर रेडी किया है इसके सेंटर में हम एक सबसे पहले निशान लगा लेंगे और बैक पार्ट के सेंटर पर भी एक निशान लगाएंगे और यहाँ पर सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए इसे रखेंगे। यहाँ पर हम एक पिन लगा लेंगे। उसके बाद हम इसको पूरे राउंड में इस तरह से घुमाते हुए स्टिच करेंगे। तो इस तरह से सेंटर से सिलाई लगाते हुए हम दोनों साइड में इसको स्टिच कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसको स्टिच कर लिया है। अभी यहाँ पे जो सिलाई है उसको अंदर की तरफ करेंगे और यहाँ पर हमें इसे स्टिच कर लेना है। तो इस तरह से ये हमारा Shirt Collar लग गया है। अभी हम इसको फोल्ड करेंगे। तो देखिए इस तरह से कॉलर हमारा लग गया है। अभी प्लैकेट को हम इसके ऊपर ओवरलैप कर लेंगे और शोल्डर से हम साढ़े आठ इंच तक मार्क करेंगे और उसके बाद हम इसको स्टिच कर लेंगे नीचे तक। तो देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगाई है अंदर की तरफ। बाद में यहाँ पर हम ऊपर से बटन स्टिच कर लेंगे। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे तो स्लीव्स को इसके ऊपर उल्टा रखना है और इसे स्टिच कर लेना है। इसी तरह से दूसरे स्लीव्स को भी हम स्टिच करेंगे और स्लीव्स के बॉटम को हम डबल फोल्ड कर देंगे। तो हमने टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को स्टिच कर लिया है और दोनों साइड में स्लीव्स को भी स्टिच कर लिया है। उसके बाद इसको उल्टा करके दोनों साइड से फिटिंग कर लेंगे और इसके बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।